नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, किसी भी देश के लिए इससे ज्यादा शर्मनाक बात कुछ हो ही नहीं सकती। दरअसल आपको याद ही होगा कि अब से कुछ महीने पहले जब मैं पाकिस्तान और आईएमएफ पर वीडियो बनाया करता था ना, तो मैं हमेशा कहता था कि आने वाले समय में आईएमएफ पाकिस्तान का बजट कंट्रोल करेगा, पूरे पाकिस्तान को एक तरीके से अपनी मुट्ठी में रखेगा। और कई लोग इसका मजाक बनाते थे कि ऐसा तो कभी नहीं होने वाला, एक छोटी सी संस्था पूरे पाकिस्तान का बजट कैसे कंट्रोल कर सकती है। लेकिन आज ये हो चुका है। आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, पाकिस्तान का बजट आने वाला है और इसको लेकर जो ड्राफ्ट तैयार किया गया है, यानी कि वो बजट जो संसद में पेश किया जाएगा, संसद में जाने से पहले वो आईएमएफ के पास गया है और आईएमएफ इसका क्या करेगा, इसे रिव्यू करेगा, फिर अपने हिसाब से इसमें बदलाव के लिए कहेगा पाकिस्तान को कि ये ये चेंजेस करो हमारे हिसाब से। इसके बाद पाकिस्तान इसमें चेंज करेगा और फिर आईएमएफ इसे अप्रूव करेगा। आईएमएफ के अप्रूव करने के बाद ये पाकिस्तान की संसद में जाएगा, फिर इसे पास किया जाएगा। आप सोचिए कि पाकिस्तान का बजट जिससे पूरा देश चलता है, उसे एक संस्था इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसे हम आईएमएफ के नाम से जानते हैं, वो कंट्रोल कर रही है। यानी कि पूरे पाकिस्तान का फाइनेंस अब आईएमएफ की मुट्ठी में है। और आपको बता दूं कि इसी दौरान एक बड़ा बम भी फूटने वाला है पाकिस्तान में, और ये ऐसा बम होगा जो पाकिस्तान के हर एक वर्ग, चाहे अमीर हो, गरीब हो या मध्यम वर्गीय हो, सबकी कमर तोड़कर रख देगा। दरअसल बताया जा रहा है कि आईएमएफ के कहने पर पाकिस्तान की सरकार अपनी जनता पर करीबन 300 बिलियन पाकिस्तानी रुपए का एडिशनल टैक्स लगाने जा रही है। और रेफरेंस के लिए आप स्क्रीन पर आर्टिकल देख सकते हैं। और बताया जा रहा है कि ये 300 बिलियन का जो टैक्स है ना, ये पाकिस्तान की जनता पर बहुत भारी पड़ने जा रहा है, क्योंकि ऑलरेडी वहां पर आटे, दाल, चीनी, पेट्रोल, डीजल इनके लिए मारामारी है। कई राज्यों में तो स्थिति यह है कि जरूरत के सामानों के लिए लंबी लंबी कतारें लग रही हैं। और इसी दौरान अगर पाकिस्तान की सरकार 300 बिलियन का एक मैसिव टैक्स लगाएगी तो इससे कितने बुरे हालात होंगे पाकिस्तान में। हालांकि आप कहोगे कि आईएमएफ ऐसा क्यों करवा रहा है, क्या वो पाकिस्तान को बिल्कुल बर्बाद करना चाहता है? तो देखिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान आईएमएफ से 7 बिलियन डॉलर चाहता है। पहले 6 बिलियन चाहिए थे, लेकिन अब 7 बिलियन डॉलर इन्हें कैश में चाहिए। अब आईएमएफ बेवकूफ तो है नहीं कि ऐसे ही पाकिस्तान को पैसे उठाकर दे देगा, क्योंकि पता है आईएमएफ को कि पाकिस्तान एक ऐसा कुआं है जिसमें जितने पैसे डालो उतने कम है। ये 7 बिलियन लेकर सबसे पहले सेना को देंगे, उसके बाद कुछ आतंकियों को फंडिंग की जाएगी और उसके बाद कुछ बचेगा तो वो पाकिस्तान के पॉलिटिशियन आपस में बंदरबाट कर लेंगे। और इसीलिए आईएमएफ पाकिस्तान से दो चीजें चाहता है। पहली ये कि हमें ये बताओ कि 7 बिलियन डॉलर तुम कहां और कैसे खर्च करोगे, क्योंकि डर आईएमएफ को यह भी है कि हमसे पैसा लेकर ये चीन का लोन भी चुका सकते हैं। इसीलिए आईएमएफ पैसे खुद खर्च करेगा पाकिस्तान में, बजट में खुद प्रावधान करेगा। और इसीलिए ये पाकिस्तान के बजट को भी कंट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि आईएमएफ नहीं चाहता कि पैसा पाकिस्तान के पॉलिटिशियन या सेना के हाथ में दिया जाए। दूसरी चीज आईएमएफ ये चाहता है कि आप पैसा रिकवर कैसे करोगे, मतलब हमने सात बिलियन डॉलर दे दिया, हमारा पैसा आप कैसे चुकाओगे, इसीलिए आप जनता पर टैक्स लगाओ ताकि ये बात इंश्योर हो सके कि आपकी कमाई बढ़ेगी और उस कमाई से आप हमारा पैसा जो आप हमसे लोन के रूप में ले रहे हो उसे भी चुकाओगे। यानी कि एक तरीके से देखें तो पाकिस्तान ने अपनी इज्जत, अपना जो स्वाभिमान था वो पैसों के लिए आईएमएफ के पास गिरवी रख दिया है। हालांकि आप में से कई लोग कहोगे कि यार पाकिस्तान ऐसा कर क्यों रहा है, सात बिलियन डॉलर के लिए ये आईएमएफ को इतना कंट्रोल क्यों दे रहे हो, जबकि अभी तो खबर निकलकर सामने आई थी कि जी अमेरिका, फ्रांस, चीन, ब्रिटेन, इसके अलावा सऊदी, यूएई सब मिलकर इन्हें आठ दस बिलियन डॉलर देने वाले थे। कई रिपोर्ट में तो ये भी आया था कि जी पंद्रह बिलियन भी देंगे और इस पर भारत में मीडिया में खूब हल्ला भी मचा था जी पाकिस्तान की तो मौज आ गई। तो देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा था कि वो खबर बिल्कुल बेकार है, बिल्कुल बोगस खबर है, उसका बेबात में हल्ला इतना काटा गया कि वो सबको सच लगने लगी, जबकि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि पाकिस्तान को कई बिलियन डॉलर मिलने वाले हैं। ऐसी खबर हर तीन से लेकर चार महीने में आ ही जाती है, पिछले दस सालों से ये हो रहा है, लेकिन कभी भी वो पैसे पाकिस्तान तक नहीं पहुंचते। और अगर उनमें से कुछ पहुंच भी जाते हैं, मतलब कि पांच बिलियन का वादा किया गया है और उसमें से एक बिलियन दे भी दिए गए, तो वो एक बिलियन डॉलर पाकिस्तान के पॉलिटिशियन, ब्यूरोक्रेट्स, इसके अलावा जो पाकिस्तान की सेना है और उसके बाद कुछ बच जाता है तो पाकिस्तान के आतंकी सब आपस में बंदरबाट कर लेते हैं, जनता तक या पाकिस्तान की इकोनॉमी तक कुछ नहीं पहुंचता। और इसीलिए सभी देश सिर्फ पीआर के लिए ये कह देते हैं कि हम पाकिस्तान को पैसा देंगे, लेकिन कोई नहीं देता, क्योंकि सबको पता है कि पैसा देने का कोई फायदा नहीं है, सब पैसे ऐसे कुएं में जाएंगे जहां पर जितना डालो उतना कम है। और ये बात पाकिस्तान को भी पता है कि ये वादे सब बेकार हैं, पैसा सिर्फ दुनिया में एक ही जगह से मिल सकता है इस समय पाकिस्तान को, वो है आईएमएफ। और इसीलिए ये अपनी इज्जत और अपना पूरा स्वाभिमान सब कुछ गिरवी रख रहे हैं आईएमएफ के पास में, लेकिन उसके बाद भी गारंटी नहीं है कि आईएमएफ इन्हें लोन देगा। हालांकि इस मामले पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। Thank you very much for watching video.